जल्द होगा फास्टैग का रिटायरमेंट, नए तरीके से वसूला जाएगा टोल टैक्स। नमस्कार, आप देख रहे हैं Hapur Hulchul और मैं हूं आपके साथ Rashmi Pandey. हाईवे पर जब आप सफर करते हैं तब आप टोल कैसे चुकाते हैं? ज्यादातर वहां चालक इसके लिए आधुनिक तकनीकों का इस्तेमाल करते हुए फास्टैग से टोल का भुगतान करते हैं। इससे पहले नकद भुगतान करके टोल चुकाया जाता था, लेकिन अब फास्टैग तकनीकी भी इतिहास बन जाएगी। अब एक नई तकनीकी के जरिए टोल का भुगतान किया जा सकेगा। अब टोल प्लाजा पर वाहनों की नंबर प्लेट पहचान कर ऑटोमेटिक प्रणाली से टोल वसूला जाएगा। इस प्रणाली का केंद्र सरकार ने पायलट परीक्षण भी शुरू कर दिया है। सरकार का मानना है कि इससे टोल प्लाजा पर वाहनों की भीड़ घटेगी और जो वाहन हाईवे पर जितना चलेगा ठीक उतना ही शुल्क उससे वसूला जाएगा। केंद्रीय सड़क एवं परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने सोमवार को इंडो-अमेरिकन चैंबर ऑफ कॉमर्स की 19वीं इंडो-यूएस इकोनॉमिक समिट में ये जानकारी दी। कार्यक्रम में अपने संबोधन में नितिन गडकरी ने बताया कि परीक्षण की जा रहा है और टोल वसूलने की नई प्रणाली automatic number plate reader camera तकनीक पर आधारित है। इसमें शुल्क वसूलने के लिए वाहन को टोल प्लाजा पर रुकने की जरूरत नहीं होती। ऑटोमेटेड टोल प्लाजा पर लगे कैमरे ही नंबर प्लेट देखकर टोल वसूल लेंगे। गडकरी ने कहा कि इससे यातायात बिना रुके या धीमा हुए चलता रहेगा और जो वाहन हाईवे पर जितना चलेगा उतना ही शुल्क लगेगा। केंद्रीय मंत्री ने कहा कि हम इस नई तकनीक के साथ दो उद्देश्यों को हासिल करना चाहते हैं। पहला, टोल बूथ पर यातायात की बेरोक टोक आवाजाही से चलता रहे और वहां चालकों को उपयोग के अनुसार ही भुगतान करना हो। उन्होंने कहा कि निर्बाध और सुरक्षित यातायात के लिए सभी नवनिर्मित राष्ट्रीय राजमार्गों और मौजूदा फोर प्लस लेन राष्ट्रीय राजमार्गों पर उन्नत यातायात प्रबंधन प्रणाली स्थापित की जा रही है। टोल प्लाजा पर 2018-19 के दौरान वाहनों का औसत प्रतिशत 8 मिनट था समय और फास्टैग की शुरुआत के साथ 2020 और 21 और 2021-22 के दौरान वाहनों के लिए औसत प्रतीक्षा समय घटकर 47 सेकंड हो गया है। बहरहाल इस खबर को लेकर क्या कुछ आपका कहना है कमेंट में जरूर बताएं और देखते रहें Hapur Hulchul.